हेलो फ्रेंड्स ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो इंजिनिरिंग स्पेसिफिकली बी-ई, बी-टेक पास कर चुके हैं या आने वाले सालों में पास करने वाले हैं आप लोग खास कर इस वीडियो को बहुत ध्यान से अंत तक देखिएगा आप लोगोंने डिसाइड कर लिया है या अपने फ्रेंड्स से डिसकास कर रहे होंगे कि इंजिनिरिंग कहत्म करने के बाद क्या करना है जिन लोगोंने डिसाइड कर लिया है, I'm sure उनका डिसीजन ये तीन पॉइंट्स में गूम रहा होगा आइटी कंपनी में जॉब करनी है, फैमिली बिजनेस जॉइन करना है या कोई स्टार्ट अप करना है I'm sure इस समय इंडिया में 80-85% लोग आइटी कंपनी चूज करते हैं कैंपस सेलेक्शन या ओफ कैंपस सेलेक्शन आइए अब देखते हैं कि हम आईटी कंपनी की तरफ क्यूं भागते हैं पहली चीज है कैंपस प्लेट्समेंट का क्रेज कॉलेज के पियर ग्रूप में आगे रहने के लिए हम सब का सपना होता है कि कॉलेज खतम होने से पहले हम प्लेज हो जाए और आईटी कंपनी सबसे ज़ादा मोर देन 90% रोल प्लेए करती हैं कॉलेज कैंपस रिक्रूट्मेंट्स में इसके चलते मेकानिकल, इलेक्टरिकल, सिविल जिनका कोई लेना देना ही नहीं है आईटी से वो भी आईटी कंपनी की तरफ चले जाते हैं दूसरी चीज है कंपनी का बड़ा नाम बहुत सी कंपनी ऐसी हैं जिनका सिर्फ नाम, रेप्टेशन और इंफ्रस्ट्रक्चर देखके ही लोग उनको अपना सपना बना वैटते हैं आईए अब आपको बताते हैं कि ये आईटी कंपनी कंपनी काम कैसे करती हैं और ऐसा क्या है कि ये कंप्यूटर साइंस, आईटी, मेकैनिकल, इलेक्टरिकल सब को बल्क में हायर कर लेती हैं तो आईए यहाँ पर देखते हैं कि ये आईटी कंपनी काम क्या करती हैं फिर देखते हैं काम कैसे करती हैं ये IT companies कुछ इस तरह की services प्रोवाइड करती हैं जैसे की software development, service support या consultant services अब देखिए ये services ये किन के लिए प्रोवाइड करवाती हैं जिन clients के लिए ये service प्रोवाइड करवाती हैं more than 50% वो clients foreign के होते हैं hardly कोई Indian होता है अब ये इन services का अपने client से per hour या बोलें तो per man hour के हिसाब से charge करती है मान के चलिए एक ABC नाम का bank है जिसने अपने software development और support के लिए एक Indian IT company को contract दिया हुआ है और ये IT company उस bank से 25 dollars per hour charge करती है ये जो 25 dollars per hour है ये मैं एक average ले रहा हूँ ये amount बहुत ज़ादा से बहुत कम हो सकता है ये 25 dollars एक base लेकर के मैं चल रहा हूँ real life में ये amount 50 से 100 dollars per hour तक हो सकता है अब ये IT company क्लाइंट के काम के हिसाब से 100 से 200 अपने employees क्लाइंट के project पे काम करने लगा देती है अब थोड़ा calculation देखते है एक employee जो की होगे आप लोग 8 hours काम करते हो generally 25 dollars per hour into 8 hours ये आता है 200 dollars per day Saturday, Sunday हटा के लगभग 22 working days होते हैं एक महीने में 200 dollars into 22 days ये आपका 4400 dollars per month बनता है उसके बाद 200 employees खेर छोड़िये हम एक employee की बात करते हैं एक employee का data देखें तो ये IT company आपके नाम पर उस bank से 4400 dollars per month ले रही है जो की 2,60,000 रुपे इस समय लगभग होता है और ये company आपको देती है 20 से 30,000 एक महीने का 25 dollars per hour जो मैंने बताया ये एक lower end designation का है team leads, managers इनका 50 dollars से 100 dollars तक चार्ज करती हैं ये companies तो मान के चलिए ये companies आपकी salary से 10 गुना जादा आपसे कमा लेती हैं अब आप सोच रहे होंगे कि ये गलत है नहीं, जो हमारा client bank है उसने इसी IT company को ये contract क्यों दिया क्योंकि इसकी ऐसी reputation है कि वो bank अपनी services को लेके भरोसा कर सकता है अपनी information को लेके भरोसा कर सकता है तो दिक्कत कहाँ पर है ध्यान से सुनिएगा दिक्कत यहाँ आती है कि जब आप ऐसे बड़े project में काम करते हो तब आपको ये पता चलता है कि इतने बड़े project की team में जो भी काम है वो 5 नहीं, 10 नहीं 200 से 300 लोगों की team में divided रहता है जो कि उसी IT company के employees है और आपको किसी एक छोटी technology का काम दिया हुआ है इस से आपके effort एक ही scope में limit हो जाते हैं आपके effort में कोई scalability नहीं रहती यानि आपको अपनी knowledge बढ़ाने में सालो लग जाते हैं 4 से 5 साल के बाद आपको ये realize होता है कि आप first चुके हैं और दोस्तों अगर आप salary increment के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इन companies में salary high 2% से लेके 15% annual रहती है जो कि आपके performance पे depend करती है जो बिलकुल भी खास नहीं है और आपको हमेशा निराश ही करेगी After all मैं यही कहना चाहूंगा कि आप तभी यह IT company join करने के बारे में सोचें अगर आप higher studies करना चाहते हैं और एक side income की जरूरत है या आप corporate culture और work environment का experience लेना चाहते हैं अगर आप अपनी knowledge बढ़ाते हुए अच्छी income चाहते हैं तो यह companies आपको शत प्रतिशत निराश करेंगी जो लोग business या startup के बारे में plan कर रहे हैं हमारे चैनल को subscribe कीजिए जल्दी ही business और startup के बारे में हमारी वीडियो आने वाली है और कोई सुझाव हो तो नीचे comment section में बताइए इस वीडियो को like करना मत भूलिएगा हम ऐसे ही जानकारी वाली वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे